सो गाइस आज हम लोग बात करने जा रहे हैं टॉप फाइव TIPS जिससे हम लोग अपना साइकिल का BRAKING POWER को इन्हेंस कर सकते हैं। जैसा कि हम लास्ट वीडियो में बोले थे तो वीडियो के साथ आ चुके हैं। तो सबसे पहले, सबसे इम्पॉर्टेंट है हम लोग का ब्रेक का कंटेमिनेशन हटाना। तो उसका वीडियो हम पिछले वीडियो में बनाए थे मतलब पिछले वीक बनाए थे, उसका ऊपर कार्ड में आ जाएगा लिंक, वहाँ जाके देख सकते हो या एंड स्क्रीन में भी आ जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी होगा लिंक, तो जाके देख सकते हो वीडियो। तो सिंपल बात है, देखो जब ब्रेक में हम लोग का कंटेमिनेशन होता है ना, जो कि ऑयल, ग्रीस या हम लोग कभी डिस्क को टच कर देते हैं या चलाने से भी धीरे धीरे कंटेमिनेशन लगने लगता है उसमें, तो उसके वजह से उसका ब्रेकिंग Performance डिक्रीज़ हो जाता है। ना ब्रेकिंग Performance डिक्रीज़ होने का नहीं, ये सबसे कॉमन रीज़न होता है। तो इसको अगर हटाओगे तो बहुत हाई चांस है कि आपका BRAKING POWER बढ़ जाएगा। तो पहला तो यही था। दूसरा, नाउ देखो दो टाइप का ब्रेक पैड आता है कॉमनली, उससे भी ज़्यादा आता है, पर मेनली हम लोग दो ही यूज़ करते हैं, जिसमें एक ऑर्गेनिक एक है सेमी मेटेलिक। Now जो ऑर्गेनिक वाला होता है ना, वो आपका एक्चुअली समर के लिए होता है, तो उसको अगर आप पानी में यूज़ करोगे या विंटर में यूज़ करोगे तो उसका ब्रेकिंग Performance डिक्रीज हो जाएगा। ना ऑर्गेनिक का फ़ायदा ये होता है कि वो आवाज़ नहीं करता है और आपका डिस्क का जो क्या बोलते हैं लाइफ है उसको ज़्यादा बढ़ा देता है, पर उसका नुकसान ये है कि उसका BRAKING POWER ना कम होता है कंपेरेटिवली। तो अगर आपको कहीं पानी में चलाना है या ज़्यादा क्या बोलते हैं विंटर या कोल्ड ऐसे में चलाना है, तो आप सेमी मेटेलिक पैड लगा लो, उससे आपका DISC BRAKE थोड़ा सा लाइफ कम हो जाएगा, पर उससे ब्रेकिंग Performance आपका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट का बात करें तो ये हम लोग का ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, आपको बस अपना ब्रेक पैड को चेंज करना है ना। और देखो आपको ब्रेक पैड का साइज़ को चेंज करना है। बहुत सारा कैलिपर में ना आपको राउंड या ओवल ऐसा मिल जाता है ब्रेक पैड, और कुछ कुछ में आपको मिलेगा रेक्टेंगल। जिसके पास रेक्टेंगल है वो रहने दो, सेमी मेटालिक बस लगा लेना, और जिसके पास रेक्टेंगल नहीं है तो आप अपना कैलिपर चेंज कर लो मैकेनिकल वाला अगर आपके पास है। हाइड्रोलिक में कॉमनली रेक्टेंगल ही मिलता है, पर मैकेनिकल में आपका राउंड भी मिलता है, तो मैकेनिकल वाला को आप चेंज कर लेना उसको रेक्टेंगल वाले में, क्योंकि जब सर्कल होता है ना उसका आपका जो सरफेस एरिया बहुत कम होता है। सिंपल भाषा में बोलें, जितना छोटा ब्रेक पैड होगा उतना कम आपको क्या बोलते हैं BRAKING POWER मिलेगा और ज़्यादा टाइम लगेगा रुकने में, ठीक है। तो अगर आप रेक्टेंगल वाला लगा लेते हो तो आपका ब्रेकिंग Performance उससे भी बढ़ जाएगा। तो ये हो गया हम लोग का टोटल तीन पॉइंट। Now देखो चौथा पॉइंट का हम लोग बात करें तो ये हम लोग का ब्रेक राउटर का साइज़ बढ़ाना। बहुत सिंपल है। आप देखो कॉमनली हम लोग पीछे का बढ़ा देते हैं साइज़, पर आपको वैसा नहीं करना है, आपको अपना फ्रंट का साइज़ बढ़ाना है, क्योंकि अगर आप फ्रंट राउटर का साइज़ बढ़ाओगे ना तो आपको ज़्यादा Efficiency मिलेगा, मतलब ज़्यादा पावर इंक्रीज मिलेगा। क्योंकि अगर आप रियर का बढ़ा दोगे, मतलब मान लो 160 टू 180 रियर में करते हो और दूसरे साइकिल में 160 टू 180, मतलब फ्रंट में 180 पीछे 160 करते हो, तो जिसके फ्रंट में 180 है उसमें ज़्यादा पावर मिलेगा कंपेरेटिवली जिसके बैक में 180 है। क्योंकि बैक में आपको एक्चुअली क्या बोलते हैं, आपको बस पहले ही से बहुत ज़्यादा स्पीड उसको मिला, उतना प्रेशर वो झेल नहीं पाएगा। फ्रंट में आपको ज़्यादा आसान होगा अगर आप लगा लोगे तो, ठीक है।
अगर ज़्यादा पैसा तो भाई दोनों में लगा लो, वही अच्छा है। पर अगर नहीं है तब फ्रंट में लगा लेना। चौथा पॉइंट। पांचवा पॉइंट, अब देखो ये सबसे बेसिक, इसमें कुछ भी आपको नया लगाना नहीं है, कुछ आपको करना नहीं होगा। आपको सिंपल आपको अपना जो ब्रेक लीवर है ना उसको एडजस्ट करना होगा। ना देखो होता ही है ना कि कभी-कभी हम लोग का जो ब्रेक लीवर है बहुत ज़्यादा ऊपर आता है, जैसे मान लो इतना है तो ये जो एंगल है ना तो इसके वजह से हम लोग का ब्रेकिंग Performance डिक्रीज़ हो जाता है। या फिर कभी कभी बहुत ज़्यादा नीचे जाता है। और आपको बस बहुत सिंपल है, देखो हम बताते हैं आपको करना क्या है। तो देखो आपको अपने साइकिल पर ऐसे हाथ रखना है बैठने वाले पोजीशन पे, और आपको देखना है ये ब्रेक लीवर के साथ ना एकदम ऐसे क्या बोलते हैं स्ट्रेट हो। अगर हम बैठेंगे तो मेरा हाथ ऐसे रहेगा, तो उसके वजह से अगर हम ब्रेक लगाएंगे तो हमको ज़्यादा क्या बोलते हैं यहाँ पे प्रेशर नहीं पड़ेगा, तो हम ज़्यादा इफिशियंटली ब्रेक लगा सकते हैं, समझे। तो ये भी आप कर सकते हो, आपको अपना ब्रेक लीवर को बस सही पोजीशन में डालना है। वैसे इसका हम वीडियो बना देंगे कैसे आप कर सकते हो, पर तभी हम सिंपली यहाँ बता दिए हैं। तो ये हो गया टोटल फाइव पॉइंट। दोबारा रिपीट कर देते हैं। कंटेमिनेशन आपको फिक्स करना होगा। दूसरा, आप सेमी मेटालिक पैड यूज़ कर सकते हो। तीसरा पॉइंट, आप अपना फ्रंट का ब्रेक राउटर का साइज़ बढ़ा सकते हो। चौथा पॉइंट, आप रेक्टेंगल ब्रेक पैड यूज़ कर सकते हो। एंड पांचवा पॉइंट, आप अपना सबसे आसान पॉइंट यही है कि आप अपना ब्रेक लीवर को सही से अलाइन कर सकते हो, उससे आपका ब्रेकिंग Performance बढ़ जाएगा। तो यही था टोटल पाँच वे जिससे आप अपना ब्रेकिंग Performance बढ़ा सकते हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो जाकर चैनल सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good day and bye bye.